दोस्तों, आज भारत ने चीन को उसी की भाषा में एक ऐसा करारा जवाब दिया है जिसे चीन अगले कई सालों तक नहीं भूलने वाला है। यदि आपको याद हो तो कुछ दिनों पहले ही चीन ने भारत के बहुत ही अहम हिस्से arunachal pradesh के 30 अलग-अलग हिस्सों का नाम बदलते हुए मैप जारी किया था। लेकिन अब भारत ने चीन को जवाब देते हुए सिर्फ चीनी बॉर्डर से 20 किलोमीटर दूर मोबाइल टावर इंस्टॉल करने शुरू कर दिए हैं और अब तक कुल 5 मोबाइल टावर्स इंस्टॉल किए जा चुके हैं, जिससे भारत उस सेंसिटिव एरिया में भी अपनी कनेक्टिविटी स्ट्रॉन्ग कर चुका है। और यदि चीन को लगता है कि यहाँ पर सिर्फ 5 या 10 मोबाइल टावर्स इंस्टॉल किए जाएंगे तो ये चीन की सबसे बड़ी गलतफहमी है, क्योंकि इस जोन के अंदर भारत करीब 2605 मोबाइल टावर इंस्टॉल करने वाला है और ये सभी फोर जी फाइव जी टावर्स होंगे। इससे भारत ने तो नाम दिया है कि हम वहां के गांव की कनेक्टिविटी आसान करना चाहते हैं, लेकिन इसके पीछे भारत किस स्ट्रेटजी के तहत काम कर रहा है ये हम सभी जानते हैं। भारत की इस तैयारी के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखिएगा। हम इस पूरी रिपोर्ट को इस छोटे से वीडियो में आपको समझाते हैं। बस हमें सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, सरकारी आंकड़ों के मुताबिक भारत ने arunachal pradesh में करीब 3721 गांवों में फोर जी टावर इंस्टॉल करने के लिए एक साल पहले ही मंजूरी दे दी थी, जिसमें से अब तक करीब दो सौ चौवन टावर्स इंस्टॉल किए जा चुके हैं और बाकी के इंस्टॉलेशन का काम चल रहा है। लेकिन ये चीनी सीमा से काफ़ी ज़्यादा दूर थे। लेकिन एकदम चीन के पास की बात की जाए तो भारत ने सिर्फ 20 किलोमीटर दूर चीनी बॉर्डर से करीब 5 मोबाइल टावर्स अभी रिसेंटली ही इंस्टॉल कर दिए हैं। ये मोबाइल टावर चालू किए जा चुके हैं और इसके आसपास आने वाले जितने भी गांव हैं उन तक इंटरनेट की कनेक्टिविटी पहुंच चुकी है और ये पूरा प्रोजेक्ट करीब 2675 करोड़ रुपीस का है। और अभी तो सिर्फ मोबाइल टावर्स इंस्टॉल किए जा रहे हैं। अब भारत ऑप्टिकल फाइबर भी इंस्टॉल करने जा रहा है ताकि हाई स्पीड इंटरनेट हम उस बॉर्डर तक पहुंचा सकें। आपको याद होगा कुछ समय पहले ही बहुत सारी मीडिया में खबरें चालू हो चुकी थी कि चीन ने भारतीय सीमाओं पर टावर इंस्टॉल करने शुरू कर दिए हैं और ये बात सही भी थी, क्योंकि अगर आप भारत और चीन के बॉर्डर पर जा रहे थे तो आपके मोबाइल में चाइनीज नेटवर्क आने लगता था। इसका मतलब यही है कि चीन ने वहां पर काफी बड़े लेवल पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर दिया है। भारत ने भले ही एक साल बाद लेकिन एक लार्ज प्रोजेक्ट के साथ इस पर काम करना शुरू किया है। इससे चीन को सीधे-सीधे झटका लग चुका है और अभी कई झटके देने बाकी हैं। पिछले वीडियो में हमने आपको बताया कि किस तरीके से भारत ने म्यांमार में एक पूरे पोर्ट पर अपना अधिकार जमा लिया है, क्योंकि कुछ दिनों पहले ही चीन ने म्यांमार के कोको आइलैंड पर अपना एयरबेस बनाया, तो भारत आखिर पीछे कैसे रहने वाला है। भारत की इस तैयारी पर आपका क्या सोचना है हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। भारत कैसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ ही इस तरीके के इन्फॉर्मेटिव कंटेंट आपसे मिस ना हो जाए तो आप हमारे दूसरे चैनल LiveIndiaHindi को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां पर आपको इसी तरीके का यूजफुल कंटेंट देखने को मिलेगा। वंदे मातरम, भारत माता की जय।